किसान भाइयों, अगर आपने पहली गेहूं की सिंचाई नहीं की है, बहुत से किसान करने वाले हैं और बहुत से किसान कर ली है, तो पहली सिंचाई कितने दिन पर करना चाहिए और सिंचाई करने के बाद आपको कौन-कौन से खाद डालना है पहली सिंचाई करने के बाद, जैसे कि हमारे पौधे का सही तरीके से विकास हो सके और हमारे पौधा जो है अच्छी तरीके से groth कर सके, तो हमारे पौधे में कल्लों की संख्या ज़्यादा हो। तो आज इसी टॉपिक पर हम बताएंगे कि पहली सिंचाई के बाद कौन-कौन से खाद आपको डालने हैं और कितनी मात्रा में डालने हैं। इसी टॉपिक पर हम बात कर रहे हैं इस वीडियो में, तो बने रहें हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए। अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल घंटी ज़रूर दबा लें। तो किसान भाइयों, अगर आपकी गेहूं की फसल बुआई की 20 से 25, 30, 35 दिन की हो गई है तो आप उसमें पहली सिंचाई बहुत से किसान कर दी है और बहुत से किसान करने वाले हैं, जो नहीं की है वो भी कर लें। तो आपकी जब सिंचाई हो जाती है उसके बाद हमें खाद डालनी है यूरिया। यूरिया किसान भाइयों नाइट्रोजन की मात्रा हमें बहुत ही जल्दी देना है, और क्योंकि ये जो हमारा पौधे का विकास होता है यहाँ पे नाइट्रोजन का बहुत ही महत्व होता है। जैसे कि पौधे में हमारा हरापन रहता है और हमारे फसल जो है अच्छी तरीके से बढ़ावर होती है। और हमारी जो पहली सिंचाई है किसान भाइयों, इसका समय पर अगर आपने सिंचाई की है तो आपकी फसल बहुत ही ज़्यादा से groth करेगी और आपकी फसल हरी भरी रहेगी, आपकी फसल मजबूत रहेगी। तो आपने पहली सिंचाई के बाद यूरिया डाली, तो यूरिया की मात्रा आपको लेनी है 40 किलोग्राम प्रति एकड़। उसके बाद किसान भाइयों आपको लेना है Sulphar. Sulphar किसान भाइयों हमारे फसल के लिए बहुत ही लाभदायक है, गेहूं की फसल के लिए। इसको डालने से जो हमारी फसल में हरापन रहता है, जो प्रकाश संश्लेषण होता है, इसकी प्रक्रिया ज़्यादा तेज़ी से हमारे पौधे में होती है होती है, जिससे कि हमारे फसल में नाइट्रोजन की क्षमता जो होती है वो हमारे पौधे ज़्यादा ग्रहण करते हैं और जिससे कि हमारे पौधे में बढ़िया से विकास होता है। तो इसकी मात्रा आप 80% वाला Sulphar ले रहे हैं, 3 से 4 किलोग्राम प्रति एकड़ में आप इसको भी यूरिया के साथ मिला लें। दो खादें हो गई हैं। तीसरा जो आपको लेना है sagarika. किसान भैया sagarika जो होता है दानेदार, इसको डालने से इसमें ऐसे सूक्ष्म पोषक तत्व छोटे-छोटे पाए जाते हैं जो हमारे पौधे को बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता हो, आवश्यकता होती है। इसको किसान भाइयों डालने से जो हमारे पौधे में धीरे-धीरे से विकास होता है और शुरू से अंत तक आपकी फसल हरी भरी रहेगी और आपकी फसल अच्छे तरीके से groth करेगी। तो इसकी मात्रा आपको लेना है 10 किलोग्राम प्रति एकड़ में। तो किसान भैया तीन खादें आपको ये लेनी है। चौथा जो हमारा होता है zinc सल्फेट। किसान भाइयों बहुत ही ज़्यादा इसका रहता है फ़ायदा हमारे गेहूं की फसल में। इसको डालने से हमारे पौधे में जो होती है अच्छी तरीके से बढ़ावर होती है पीलापन हमारी फसल में देखने को नहीं मिलता है और हमारी फसल बहुत ही तना इसका मजबूत होता है, जिससे कि हमारी फसल आगे गिरती नहीं है। तो यदि आप तैंतीस प्रतिशत वाला जिंक सल्फेट ले रहे हैं तो आपको एक एकड़ में पाँच किलोग्राम ले लेना है और अगर इक्कीस प्रतिशत वाला जिंक सल्फेट आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको सात से आठ किलोग्राम प्रति एकड़ में डालने, क्योंकि इसकी मात्रा आपको ज़्यादा थोड़ी लेनी है। उसके बाद किसान भाइयों पोटास, पोटास आपको गेहूं की फसल में दो बार इस्तेमाल करना है। अगर आप बुआई के समय इस्तेमाल कर लिया है तो आपको पहली सिंचाई में इस्तेमाल नहीं करना है। अगर बुआई के समय आपने इस्तेमाल नहीं किया है तो आप पहली सिंचाई करने के बाद इस्तेमाल ज़रूर कर लें। तो इसकी मात्रा आपको लेनी है पच्चीस किलोग्राम प्रति एकड़। उसके बाद आप दूसरी सिंचाई जब करोगे तो उसके बाद आपको डालनी है, वहाँ पर आपको बीस किलोग्राम प्रति एकड़ में डाल देना है। पैंतालीस किलोग्राम आपको पूरी फसल में आपको खेत में एक एकड़ खेत में डालनी है गेहूं की फसल में। तो इसको डालने से जो हमारे फसल होती है इसमें छोटे-छोटे रोग नहीं लगते हैं और हमारे रोग की बहुत ही ज़्यादा सहनशील क्षमता बनाए रखता है। हमारी जड़ें जो है मजबूत होती हैं, हमारी फसल में बढ़ावट तेज़ी से होती है, कल्लों का विकास सही तरीके से होता है, तनों में मजबूती होती है, जिससे कि फसल हमारी आगे गिरती नहीं है, बालियां हमारी छोटी नहीं लंबी होती हैं। अगर आपने पोटास का इस्तेमाल नहीं किया तो आपकी बालियां छोटी-छोटी निकलेंगी, जिसमें कि आपकी पैदावार में भी कमी होगी। तो आपको ये जो पांच हमने बताए हैं खाद, ये पहली सिंचाई के बाद आपको डालना है। अच्छी तरीके से मिलाकर आपने अगर इस्तेमाल कर लिया किसान भाइयों तो आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलेगा आपकी गेहूं की फसल में। और किसान भाइयों अगर आप स्प्रे करना चाहते हैं तो स्प्रे भी कर सकते हैं। उसके साथ में आपको npk लेना है उन्नीस उन्नीस उन्नीस। इसमें तीनों पोषक तत्व तो पाए जाते हैं, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास। इसकी मात्रा आप एक किलोग्राम प्रति एकड़ में स्प्रे कर दें, वो भी तीस से पैंतीस दिन में आपको स्प्रे करना है। और इसके साथ में sagarika लिक्विड वाला भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी मात्रा ढाई सौ से पाँच सौ एम एल प्रति एकड़ में डालनी है। दोनों को अच्छी तरीके से मिलाकर अपने खेत में स्प्रे कर दें। और किसान भाइयों आपकी फसल दूसरी सिंचाई के पहले आपको जो आपके फसल में खरपतवार होते हैं वो भी रासायनिक दवाओं को पहले ही इस्तेमाल कर लें और अच्छे तरीके से उसके बाद आपको दूसरी सिंचाई करना है। अगर आपके फसल में खरपतवार भी होंगे तो भी आपकी फसल सही तरीके से टर्निंग नहीं करेगी, groth नहीं करेगी, आपकी फसल कमज़ोर बनी रहेगी। तो आपको दूसरी सिंचाई करने के पहले आपको खरपतवार भी उसमें से नष्ट करना है, चाहे निराई गुड़ाई करके या रासायनिक दवाएं डालकर अच्छे तरीके से आपको कर देना है, तभी आप लोगों को अच्छे तरीके से विकास होगा। तो उम्मीद है किसान भाइयों हमारी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर दें।